नमस्कार, स्वागत है आपका FilmiBeat में। आपके साथ मैं हूं दीपिका नयाल। धड़क की सक्सेस के बाद हर तरफ यही चर्चा है कि आखिर जाह्नवी अब कौन सी फिल्म करेगी और किस हीरो के साथ वो अपनी अगली फिल्म में स्क्रीन शेयर करेगी। तो चलिए आज इस राज से हम पर्दा उठा देते हैं। खबर आ रही है कि Shashank Khaitan जाह्नवी को अपनी अगली फिल्म के लिए कास्ट करना चाहते हैं। इस फिल्म में शशांक के फेवरेट एक्टर Varun Dhawan भी होंगे। जी हां, हम बात कर रहे हैं Rannbhoomi फिल्म की, जिसकी घोषणा फरवरी में इसी साल हो गई थी, लेकिन एक्ट्रेस कौन होगी इस बारे में कुछ नहीं कहा गया था। लेकिन अब लेटेस्ट रिपोर्ट की माने तो धड़क के बाद Shashank Khaitan जाह्नवी को अपनी अगली फिल्म Rannbhoomi में Varun Dhawan के अपोजिट कास्ट करने का मन बना रहे हैं। आपको बता दें कि Rannbhoomi एक रिवेंज ड्रामा फिल्म होगी, जिसे दिवाली दो हज़ार बीस के आसपास रिलीज किया जाएगा। Shashank Khaitan इससे पहले Varun Dhawan के साथ हम्प्टी शर्मा की दुल्हनिया और बद्रीनाथ की दुल्हनिया जैसी फिल्मों का निर्देशन कर चुके हैं। फरवरी में ही करण जौहर ने Twitter पर Varun Dhawan और Shashank Khaitan के साथ फोटो शेयर कर Rannbhoomi की घोषणा की थी, लेकिन फिल्म की कोई डिटेल सामने नहीं आई थी। बहरहाल अब खबर आई है कि इस फिल्म में Jhanvi Kapoor हो सकती है। देखना होगा Varun Dhawan के साथ Jhanvi Kapoor पर्दे पर कैसी दिखेगी। बहरहाल हमारे इस वीडियो में बस इतना ही, लेकिन बाकी वीडियोस के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।